हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttarakhand GK test series part 41 के बारे में। इससे पहले दोस्तों इस सीरीज में हम 40 पार्ट्स पढ़ चुके हैं। ये हमारी पोस्टमार्टम क्लास है जिसमें हम डेली 10 प्रश्नों के आधार पर काफ़ी प्रश्न डिस्कसअप करते हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। प्रत्येक क्वेश्चन का हम कोशिश करते हैं पोस्टमार्टम करते हुए चलें और उससे संबंधित जितने भी प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं या पूछे जा सकते हैं उन सभी चीज़ों को हम डिस्कसअप करते हुए चलें। तो आज हमारा ये इकतालीसवां पार्ट है। इससे पहले के पार्ट नहीं देखे हैं तो जरूर देख लीजिएगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर करनी है दोस्तों, कमेंट्स आप लोगों को जरूर करने हैं ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले, और वीडियो को शेयर करेंगे तो और ही अच्छा हो जाएगा, मजा आ जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज पार्ट 41 पोस्टमार्टम क्लास। और आज का हमारा पहला प्रश्न है, प्रमुख शराब विरोधी लेख कलम नहीं बंदूक लिखे की खबर और गढ़वाल मंडल में टिंचरी के व्यापार की दास्तान किसके द्वारा लिखी गई थी? काफी महत्वपूर्ण दोस्तों ये दो खबरें थी जो कि उमेश डोभाल जी के द्वारा लिखी गई थी। अब कुछ लोगों को लग रहा होगा कि ये कैसा बकवास सा प्रश्न है। बकवास नहीं है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है कि उमेश डोभाल का संबंध किस से है। तो उमेश डोभाल का संबंध है पत्रकारिता से। किससे है दोस्तों? पत्रकारिता से है। और उमेश डोभाल जी दोस्तों शराब विरोध में लेख लिखने वाले पत्रकारों में सर्वाधिक चर्चित व्यक्ति थे। तो प्रश्न आपसे बन सकता है दोस्तों कि शराब विरोधी लेख लिखने वाले पत्रकारों में सबसे चर्चित पत्रकार या व्यक्ति कौन थे? वो थे उमेश डोभाल जी। और इनके शराब विरोधी दो प्रमुख लेख थे, एक तो था कलम नहीं बंदूक लिखे की खबर और दूसरा था गढ़वाल मंडल में टिंचरी के व्यापार की दास्तान। ये दोनों खबरें या लेख किसके द्वारा लिखी गई थी? उमेश डोभाल जी के द्वारा लिखी गई थी। और इन्हीं उमेश डोभाल जी की दोस्तों शराब के ठेकेदारों ने 1988 में हत्या करवा दी गई थी। अब दोस्तों शराब की बात आई है तो आप एक महिला को नहीं भूल सकते हैं जिनका नाम है टिंचरी माई। गढ़वाल में शराब की तस्करी को या शराब के कारखानों को आग जिन्होंने लगाई थी वो थी कौन? टिंचरी माई। तो ये प्रश्न एग्जाम में इंपॉर्टेंट है कि टिंचरी माई किसे कहा जाता है। तो शराब विरोधी आंदोलन में दोस्तों टिंचरी माई का विशेष योगदान था गढ़वाल में। और इन्हीं टिंचरी माई का मूल नाम क्या था? इनका मूल नाम था दीपा देवी, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों ठगुली देवी के नाम से भी टिंचरी माई को ही जाना जाता है। और यह प्रश्न एग्जाम में भी पूछा जा चुका है दोस्तों, निम्न में से किसे ठगुली देवी के नाम से जाना जाता है? तो टिंचरी माई को, या टिंचरी माई, निम्न में से किसे टिंचरी माई के नाम से जाना जाता है? तो ठगुली देवी को ही टिंचरी माई के नाम से जाना जाता है। और इनका मूल नाम था दोस्तों क्या? दीपा देवी। लेकिन सत्रह वर्ष की आयु में ही इनके पति की आ, मतलब मृत्यु हो गई थी। उसके बाद में यह संन्यास धारण कर लेती हैं और ये संन्यास धारण करने के बाद में अपना नाम इच्छागिरी रख लेती हैं। क्या रख लेती हैं दोस्तों? इच्छागिरी रख लेती हैं। तो प्रश्न आपसे एग्जाम में बन सकता है कि गढ़वाल में शराब विरोधी आंदोलनों में सक्रिय महिला कौन थी? दीपा देवी जी थी।
जिनका मूल नाम दीपा देवी ही था, इन्हें टिंचरी माई या ठगुली देवी के नाम से भी जाना जाता था। जब सत्रह वर्ष की आयु में इन्होंने संन्यास लिया और संन्यास धारण करने के बाद में इन्होंने अपना नाम इच्छागिरी रखा था। इतने पॉइंट आपको टिंचरी माई जी से याद रखने हैं। आंसर हो जाएगा option number C, Umesh Doval. दूसरा हमारा प्रश्न है दोस्तों, उत्तराखंड राज्य का पहला रेल जोन कार्यालय कहाँ स्थित है या कहाँ पर उत्तराखंड राज्य के पहले रोल रेल जोन कार्यालय की स्थापना की गई थी? तो उत्तराखंड राज्य का पहला रेल जोन कार्यालय दोस्तों हरिद्वार में स्थित है। अब रेल के बारे में बात आई है तो रेल के बारे में थोड़ा बहुत बात कर लेते हैं कि उत्तराखंड के कितने जिलों में रेल का विस्तार है। तो उत्तराखंड के छह जनपदों में दोस्तों रेल का विस्तार है। देखिए कौन कौन से, हरिद्वार, देहरादून, पौड़ी गढ़वाल, उधम सिंह नगर, नैनीताल और चंपावत। याद रखना है, देहरादून, हरिद्वार, पौड़ी गढ़वाल, उधम सिंह नगर, नैनीताल और चंपावत, जिसमें से दोस्तों सर्वाधिक रेलवे ट्रैक वाला जिला है हरिद्वार जनपद और सबसे कम रेलवे ट्रैक वाला जिला है पौड़ी गढ़वाल जनपद। ये भी आपको जरूर याद रखना है। यहीं से प्रश्न आता है कि उत्तरी रेलवे का या उत्तर भारत रेलवे का सबसे आखिरी स्टेशन कौन सा है? तो देहरादून रेलवे स्टेशन दोस्तों उत्तर भारत का सबसे आखिरी रेलवे स्टेशन है। उत्तराखंड राज्य में कुल रेलवे स्टेशनों की संख्या कितनी है? तो बयालीस दोस्तों उत्तराखंड राज्य में कुल रेलवे स्टेशनों की संख्या है। और रेलवे के रूट्स क्या क्या हैं दोस्तों ये भी आपको जरूर याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में रेलवे रूट्स से भी एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। ठीक है, हरिद्वार से रामनगर हेतु रेल सेवा की शुरुआत कब हुई थी, ये भी नोट करना है आपको। तो 15 मार्च 2012 को दोस्तों हरिद्वार से रामनगर तक रेल सेवा शुरू हुई थी। और रामनगर को मुरादाबाद टर्मिनल स्टेशन या जंक्शन स्टेशन से कब जोड़ा गया था, यानी कि रामनगर और मुरादाबाद के मध्य में सबसे पहली ट्रेन कब चलाई गई थी, तो 1907 में चलाई गई थी दोस्तों, आपको ये भी याद रखना है। उत्तराखंड की सबसे पहली ट्रेन कब चली थी, अठारह सौ चौरासी में दोस्तों, रामपुर से लेकर काठगोदाम तक या किच्छा से काठगोदाम तक पहली रेल चली थी अठारह सौ चौरासी में। अगला प्रश्न यहाँ से बनता है दोस्तों कि उत्तराखंड की किस परियोजना को राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा दिया गया, या फिर टनकपुर से बागेश्वर तक जो रेल परियोजना है उसे राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा कब दिया गया, मार्च 2012 में उसे राष्ट्रीय परियोजना का दर्जा दिया गया। इतने पॉइंट आपको यहां से मोटे मोटे दोस्तों याद करने हैं ट्रेन के संबंध में। ठीक है, काठगोदाम और कोटद्वार ये बड़ी रेलवे लाइनों के अंतिम टर्मिनल स्टेशन के रूप में भी जाने जाते हैं। उत्तराखंड राज्य का या उत्तर भारत का अंतिम रेलवे स्टेशन या आखिरी रेलवे स्टेशन कौन सा है, वो है देहरादून रेलवे स्टेशन, जिसकी स्थापना हुई थी कब, मार्च 1900 में। ये भी आपको याद रखना है। तो प्रश्न है हमारा, उत्तराखंड राज्य का पहला रेल जोन कार्यालय कहाँ स्थित है, तो ये दोस्तों हरिद्वार में स्थित है। और अभी हाल ही में जो फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम हुआ था वहां पर भी दोस्तों एक प्रश्न पूछा गया था रेल लाइन से संबंधित कि निम्न में से कौन सी रेल लाइन जुड़ी हुई नहीं है, तो उसका आंसर था दोस्तों काशीपुर, खटीमा और किच्छा। ठीक है, क्योंकि काशीपुर और किच्छा एक दूसरे से नहीं जुड़े हुए हैं, या काशीपुर और खटीमा रेल लाइन एक दूसरे से नहीं जुड़ी हुई है। तो ये भी आपको याद रखना है कि कौन सी रेल लाइन कहां से कहां तक जुड़ी हुई है। सपोज that जो रेल लाइन हमारी दोस्तों देहरादून से हल्द्वानी या काठगोदाम को आ रही है, तो आपको उसके बीच के स्टेशन याद रखने चाहिए कि वो कहां कहां से वो रेल होकर गुजरती है। जो रेल दोस्तों हल्द्वानी से या काठगोदाम से दिल्ली जाती है, या हल्द्वानी से रामनगर जाती है, या मुरादाबाद से रामनगर आती है, या हल्द्वानी से बरेली जाती है। इन सभी ट्रेनों के रूट्स भी आपको जरूर देखने हैं, क्योंकि एग्जामिनर यहाँ से प्रश्न पूछ रहा है और काफी बारीकी से प्रश्न पूछ रहा है। देखिए दोस्तों, यह प्रश्न आप लोगों के लिए काफी सरल लग रहा होगा आपको, कि जो लोग कुमाऊं के थे उनको ये प्रश्न सरल लग रहा होगा कि यार चलो काशीपुर और खटीमा एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं है रेल के द्वारा। लेकिन जो लोग गढ़वाल के हैं, जिनको कुमाऊं की नॉलेज नहीं है, उनको यह प्रश्न काफी टफ लग रहा होगा, क्योंकि उनको पता ही नहीं है कि काशीपुर कहाँ पे है, खटीमा कहाँ पे है, ट्रेन जाती है या नहीं जाती है। उसी प्रकार से अगर एक बार देखिए, आपको याद होगा कि ड्राफ्टमैन के एग्जाम पेपर में दो हज़ार सत्रह में पेपर हुआ था, वहां पे भी आयोग ने यही खेल खेला था कि हल्द्वानी से देहरादून जाने वाली ट्रेन के बीच के रूट दे दिए थे, पूछ दिया था कि कौन सा रूट इसमें से सुमेलित है या सही है। तो ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में। इसके लिए आपको एक चीज करनी पड़ेगी कि जितनी भी उत्तराखंड की मेन ट्रेन हैं उनका आपको डाटा चेक करना है और ये कहाँ कहाँ से होकर गुजरती है वो भी आपको जरूर देखना है, ठीक है। और ऋषिकेश से कर्णप्रयाग तक जो अभी रेल लाइन चल रही है उसका निर्माण कार्य दोस्तों चल रहा है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए इससे संबंधित कुछ और चीजों के बारे में बात कर लेते हैं। उत्तर भारत का सबसे आखिरी रेलवे स्टेशन कौन सा है? वो है दोस्तों देहरादून रेलवे स्टेशन, ठीक है। अगला प्रश्न आता है कि आईएसओ का दर्जा प्राप्त करने वाला राज्य का पहला रेलवे स्टेशन कौन सा था? वो था देहरादून रेलवे स्टेशन, जिसने आईएसओ का दर्जा प्राप्त किया था। और कब किया था दोस्तों? 2003 में आईएसओ का दर्जा प्राप्त किया था देहरादून रेलवे स्टेशन ने। और देहरादून रेलवे स्टेशन की स्थापना कब हुई थी? सन उन्नीस सौ में इसकी स्थापना हुई थी, ये भी आपको जरूर याद रखना है। राज्य में कुल रेलवे स्टेशन है बयालीस। और उत्तराखंड में प्रस्तावित मेट्रो रेल कहाँ कहाँ से, मतलब मेट्रो रेल के लिए प्रस्तावित किया क्या है? हरिद्वार से ऋषिकेश देहरादून, ठीक है। हरिद्वार ऋषिकेश देहरादून, ये क्या है? प्रस्तावित मेट्रो रेल यहाँ पे प्रस्तावित किया गया है, ठीक है। और दून काठगोदाम जनशताब्दी ट्रेन की शुरुआत कब से की गई थी? यह प्रश्न भी एग्जाम में पूछा गया है। सोलह अगस्त 2018 से दोस्तों, 16 अगस्त 2018 से दून काठगोदाम जनशताब्दी एक्सप्रेस की शुरुआत भी की गई थी। इतने पॉइंट आपको यहाँ से नोट करने हैं। अगला और तीसरा प्रश्न काफी महत्वपूर्ण दोस्तों ये प्रश्न है कि स्वच्छ गंगा मिशन की शुरुआत कब से की गई थी? और यह जो गंगा है ना दोस्तों, गंगा ही काफी इंपोर्टेंट है। हमें पता है, आप सभी लोगों को पता भी होगा कि गंगा हमारी क्या है, राष्ट्रीय नदी है। सबसे पहला प्रश्न आता है कि गंगा को राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया गया था? चार से पांच बार दोस्तों एग्जाम में पूछा जा चुका है प्रश्न। चार नवंबर दो हजार आठ, याद रख लेना ये डेट, चार नवंबर दो हजार आठ को दोस्तों गंगा को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया था। दूसरा प्रश्न, राष्ट्रीय जलीय जीव किसे घोषित किया गया? डॉल्फिन को किया गया। कब? दो हज़ार नौ में, जो कि गंगा नदी में ही पाया जाता है। अब गंगा आपको बताइए दोस्तों, गंगा को माता के नाम से पूजा जाता है, गंगा एक्शन प्लान चलाए गए हैं, गंगा को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया, गंगा को स्वच्छ करने के लिए काफी मिशन चलाए गए हैं, जो कि एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे बहुत महत्वपूर्ण है। यानी कि गंगा से प्रदूषण को हटाने के लिए ये मिशन चलाए गए हैं, ठीक है। अब पहला हमारा जो प्रश्न है उससे बात करते हैं कि स्वच्छ गंगा मिशन की शुरुआत कब से की गई थी। तो याद रखना है दोस्तों आपको, स्वच्छ गंगा मिशन की शुरुआत की गई थी अक्टूबर दो हज़ार नौ से। याद रखना है कब से? अक्टूबर दो हज़ार नौ में दोस्तों स्वच्छ गंगा मिशन की शुरुआत की गई थी। और इस स्वच्छ गंगा मिशन के तहत दोस्तों गंगा को पूरी तरीके से साफ करने का एक्शन प्लान कब तक तय किया गया था? दो हज़ार बीस तक दोस्तों तय किया गया था। और यह प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि स्वच्छ गंगा मिशन की शुरुआत दो हज़ार नौ में तो हुई थी, लेकिन कब तक गंगा को स्वच्छ करने का लक्ष्य था इस मिशन के तहत? तो दो हज़ार बीस तक दोस्तों गंगा को स्वच्छ करने का लक्ष्य था इस मिशन के तहत, ठीक है। इससे एक वर्ष पहले ही चार नवंबर दो हज़ार आठ को गंगा को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया था। यहीं से आपसे दोस्तों प्रश्न पूछा जाता है कि गंगा या स्पर्श गंगा अभियान कब चलाया गया था? क्या स्पर्श गंगा अभियान कब चलाया गया था? अभी हाल ही में आबकारी का एग्जाम पेपर हुआ है, वहां पर भी शायद ये प्रश्न पूछा जा चुका है। स्पर्श गंगा अभियान कब चलाया गया था? याद रखना दोस्तों आपको कब, 17 दिसंबर 2009 को स्पर्श गंगा अभियान चलाया गया था। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन थे इस टाइम पे? वो थे रमेश पोखरियाल निशंक जी, और उनके ही द्वारा स्पर्श गंगा अभियान चलाया गया था। और ये स्पर्श गंगा अभियान की शुरुआत कहाँ से हुई थी, ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो मुनि की रेती टिहरी, मुनि की रेती टिहरी से इस स्पर्श गंगा अभियान की शुरू शुरुआत हुई थी 17 दिसंबर 2009 को। और इसी 17 दिसंबर को दोस्तों मनाया जाता है गंगा स्वच्छता दिवस। याद रखने सभी प्रश्न ना, गंगा से संबंधित सभी प्रश्न आप प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर उठा लीजिएगा, हमेशा आपको देखने को मिलेंगे। स्पर्श गंगा अभियान की शुरुआत हुई थी 17 दिसंबर 2009 से, रमेश पोखरियाल निशंक जी के द्वारा की गई थी। कहां से शुरुआत की गई थी? मुनि की रेती टिहरी से इसकी शुरुआत की गई थी। इसी कारण 17 दिसंबर को गंगा स्वच्छता दिवस मनाया जाता है। स्पर्श गंगा मिशन भी 2009 से शुरू हुआ था। स्पर्श गंगा अभियान भी दोस्तों 2009 से ही शुरू हुआ था। अगला हमारा इंपोर्टेंट प्रश्न यहां से बनता है, नमामि गंगे अभियान की शुरुआत कब से हुई? नमामि गंगे अभियान की शुरुआत कब से हुई थी? तो ये डेट याद रखनी है 7 जुलाई 2016। और ये भी दोस्तों एग्जाम में प्रश्न पूछा जा चुका है कि नमामि गंगे अभियान की शुरुआत किसके कब हुई थी? 7 जुलाई 2016 से प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में नमामि गंगे अभियान की शुरुआत की गई थी गंगा की स्वच्छता को बढ़ाए रखने हेतु। अब दोस्तों यहीं से अभी हाल ही में आबकारी का एग्जाम पेपर हुआ है। एग्जामिनर ने यह नहीं पूछा कि नमामि गंगे अभियान की शुरुआत कब से हुई थी, तो सबको पता है 7 जुलाई दो से हुई थी। एग्जामिनर ने यह प्रश्न पूछ दिया कि नमामि गंगे अभियान की शुरुआत निम्न में से किस स्थान से हुई थी? तो ऋषिकुल मैदान है दोस्तों। कहां पे ऋषिकुल मैदान है? कहां पे ऋषिकुल मैदान? हरिद्वार में। इसी ऋषिकुल मैदान से शुरुआत हुई थी नमामि गंगे अभियान की। इतने पॉइंट भी आपको डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं। अगला दोस्तों इसी से संबंधित है क्या? Ganga action plan. Ganga action plan, Ganga नदी के बारे में सरकार का सबसे पहला प्लान था, या सरकार ने सबसे पहले कब सोचा? इसी एक्शन प्लान में सोचा दोस्तों, गंगा एक्शन प्लान, जो कि कब लागू हुआ था या कब से? चौदह जून उन्नीस सौ पिचासी को दोस्तों, 14 जून उन्नीस सौ पिचासी को राजीव गांधी जी के द्वारा इस गंगा एक्शन प्लान की शुरुआत की गई थी। यह एक केंद्रीय योजना थी गंगा नदी को स्वच्छ करने हेतु या कचरे वचरे से हटाने हेतु। राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया 4 नवंबर 2008 को। राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण की स्थापना कब की गई? याद रखना है, राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण की स्थापना भी दोस्तों 2008 में होती है। स्वच्छ गंगा मिशन शुरू होता है अक्टूबर 2009 से। स्पर्श गंगा अभियान भी शुरू होता है 17 दिसंबर 2009 से। कहां से शुरू होता है? मुनि की रेती टिहरी से। गंगा स्वच्छता दिवस भी 17 दिसंबर को ही मनाया जाता है। नमामि गंगे अभियान की शुरुआत 7 जुलाई 2016 से शुरू होती है। किसके द्वारा नमामि गंगे अभियान की शुरुआत की गई थी? मोदी जी के द्वारा। कहां से? ऋषिकुल मैदान हरिद्वार से इसकी शुरुआत की गई थी। यहीं से दोस्तों प्रश्न आता है गंगा एक्शन प्लान, जो कि गंगा के बारे में सबसे पहले सरकार ने कब सोचा था? उन्नीस सौ पिचासी में राजीव गांधी जी के द्वारा यह प्लान शुरू किया गया था। और यहीं से दोस्तों अभी हाल ही में एक प्रश्न एग्जाम में यह भी पूछा गया था, उत्तराखंड की कौन कौन सी नदियों को दोस्तों जीवित नदी का दर्जा दिया गया है या जीवित नदी या आप कह सकते हैं जीवित मनुष्य का दर्जा दिया गया है, वो थी दोस्तों हमारी कौन सी, गंगा नदी और यमुना नदी। याद रखना है नैनीताल हाईकोर्ट के द्वारा दोस्तों ये ऑर्डर दिया गया था कि गंगा नदी का उद्गम होता है गंगोत्री ग्लेशियर से और यमुना नदी का उद्गम होता है यमुनोत्री ग्लेशियर से। और नैनीताल हाईकोर्ट ने ऑर्डर दिया था कि गंगोत्री ग्लेशियर और यमुनोत्री ग्लेशियर के साथ साथ में यहाँ से निकलने वाली गंगा नदी और यमुना नदी को जीवित ग्लेशियर का दर्जा या जीवित मानव का दर्जा दिया गया था। और इंपोर्टेंट है, एग्जाम में प्रश्न पूछा जा चुका है फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम पेपर में, ये भी आपको जरूर याद रखना है। इसी के साथ दोस्तों गंगा से संबंधित काफी सारी अन्य परियोजनाएं भी थी, फिलहाल आप इतना ही याद करिएगा। आंसर हो जाएगा अक्टूबर 2009। बाकी एक्सप्लेनेशन आप यहां से भी देख सकते हैं। अगला प्रश्न बात करते हैं, चौथा प्रश्न सामान्य सा प्रश्न है दोस्तों कि एक मुट्ठी बराबर कितने ग्राम होता है। ठीक है, भूमि नापन का एक तरीका आप इसे कह सकते हैं क्या दोस्तों, एक मुट्ठी, जैसे पहले क्या होता था प्राचीन समय में मुट्ठी या इसमें भूमि नापन किया जाता। अब प्रश्न ये आता है कि मुट्ठी में भूमि नापन की शुरुआत किसने करी थी दोस्तों, तो लक्ष्मीचंद का एक भाई था आ, कौन, जिसे अंधा कुमाऊं का धृतराष्ट्र भी कहते हैं दोस्तों, ठीक है, उनके द्वारा क्या की गई थी, मुट्ठी मापन प्रणाली की शुरुआत की गई थी, यानी कि भूमि को मुट्ठी में नापने की शुरुआत की गई थी, ऐसा माना जाता है। ठीक है, अभी उनका नाम क्या था मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है, कुमाऊं का धृतराष्ट्र या उत्तराखंड का धृतराष्ट्र उनको कहा जाता है, लक्ष्मीचंद के वो भाई थे। ठीक है, शायद नाम था उनका पीरू गुसाई, पीरू गुसाई नाम था उनका। ठीक है, मुझे एक्चुअलिटी में याद नहीं आ रहा है, फिर भी आप लोग देख लीजिएगा, पीरू गुसाई के द्वारा इस मुट्ठी मापन प्रणाली की शुरुआत की गई थी, जमीन को मापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अब यहीं से दोस्तों एक बार पीसीएस 2016 में भी प्रश्न पूछा जा चुका है, इसलिए यह प्रश्न हमारा काफी इंपोर्टेंट होता है कि एक मुट्ठी बराबर कितने ग्राम होता है, तो एक मुट्ठी बराबर होता है दोस्तों क्या, बासठ दशमलव पांच ग्राम। ठीक है, और सोलह मुट्ठी बराबर कितना होता है, सोलह मुट्ठी बराबर हो जाता है क्या दोस्तों, एक नाली। नाली भी क्या है, भूमि नापन की ही एक प्रथा, मतलब भूमि नापन की एक इकाई है क्या दोस्तों, नाली। तो एक मुट्ठी बासठ दशमलव पांच ग्राम और सोलह मुट्ठी बराबर कितना होता है दोस्तों, एक नाली होता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसी के साथ कुछ और आंकड़े हैं इससे संबंधित कि देखिए आठ मुट्ठी बराबर एक सेर होता है, सोलह मुट्ठी बराबर एक नाली होता है, चालीस मुट्ठी मतलब एक बीघा होता है, और एक नाली बराबर कितना होता है, 200 मीटर होता है। इतने पॉइंट आप यहाँ से नॉर्मली याद रख सकते हैं, जो कि एग्जाम में आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे, क्योंकि ये भूमि नापन की एक इकाई है दोस्तों, तो यहाँ से आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। ठीक है, और इस नाली या मुट्ठी की शुरुआत किसने करी थी, तो लक्ष्मीचंद के भाई थे दोस्तों, उनके द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी, जिन्हें कुमाऊं का धृतराष्ट्र या उत्तराखंड का धृतराष्ट्र भी कहा जाता है। ठीक है, अभी एक्चुअलिटी में मुझे नाम शायद उनका पीरू गुसाई था, फिर भी आप लोग एक बार देख लीजिएगा, पीरू गुसाई या शायद दोस्तों शक्ति गुसाई था। ठीक है, शक्ति गुसाई नाम था। ठीक है, शक्ति गुसाई, यहाँ शक्ति गुसाई को सही कर लीजिएगा आप, शक्ति गुसाई नाम था, पीरू गुसाई नहीं था, शक्ति गुसाई था। ठीक है, और ये मुट्ठी मापन प्रणाली की शुरुआत इसी शक्ति गुसाई के द्वारा की गई थी, जमीन को मापने हेतु। ये पॉइंट आपको याद रखना है। और इसी शक्ति गुसाई के द्वारा दोस्तों न्योवाली और बिस्टाली कचहरियों की स्थापना भी की गई थी, और यही न्योवाली या बिस्टाली कचहरियां न्याय हेतु प्रयोग की जाती थी। एग्जाम में यहाँ से एक बार प्रश्न भी पूछा जा चुका है। ठीक है, इतने पॉइंट आपको यहाँ से नोट डाउन करने हैं। अगला प्रश्न है हमारा, राज्य के कौन से स्थान पर सूचना प्रौद्योगिकी तथा जैव प्रौद्योगिकी संस्थान या पार्क की स्थापना की गई है? तो IT, सूचना प्रौद्योगिकी यानी दोस्तों IT park, information technology park, और बीटी मतलब मतलब जैव प्रौद्योगिकी मतलब होता है क्या, बायोटेक्नोलॉजी यानी कि बीटी पार्क। तो IT park और बीटी पार्क की स्थापना कहाँ पे की गई है? तो ये की गई है दोस्तों पंतनगर में, ठीक है। पंतनगर में क्या है, IT park और बीटी पार्क दोनों ही स्थित है, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों एक IT park हमारा कहाँ स्थित है, देहरादून में भी IT park स्थित है, देहरादून के सहस्त्रधारा के पास में भी IT park स्थित है, ठीक है। तो देहरादून और पंतनगर दोनों जगह हमारे IT park स्थित है। लेकिन यहाँ पर IT park तथा बीटी पार्क दोनों के बारे में पूछा गया कि दोनों की स्थापना कहाँ की गई है, तो पंतनगर में दोस्तों IT park और बीटी पार्क दोनों ही स्थित हैं, ठीक है। और देहरादून में जो दोस्तों IT park है ना, उसकी स्थापना तो हमारी किसने करी है, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने करी है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसी के साथ दोस्तों एक IT park हमारा कहाँ पे है, नरेंद्र नगर टिहरी में भी स्थित है। तो राज्य में कुल तीन IT park आप ये याद रख सकते हैं। एक है कहाँ पे दोस्तों, देहरादून में, ठीक है। दूसरा IT park है नरेंद्र नगर टिहरी में, और तीसरा IT park है दोस्तों कहाँ पे, पंतनगर में, उधमसिंह नगर जनपद के पंतनगर में, ठीक है। प्रश्न पूछा गया कि IT park और बीटी पार्क की स्थापना कहाँ पे की गई है, तो ये पंतनगर में की गई है। IT और बीटी दोनों पार्क हमारे यहाँ पर स्थित हैं। इससे संबंधित दोस्तों एक दो पॉइंट और है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इसी के साथ एक दो पॉइंट और नोट कर लीजिएगा कि प्लांट टिश्यू कल्चर लैब की स्थापना कहाँ पे की गई है, तो प्लांट टिश्यू कल्चर लैब की स्थापना भी दोस्तों पंतनगर में ही की गई है। अगला प्रश्न है कि उत्तराखंड में सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क कहाँ है, तो सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क हमारा देहरादून में स्थित है। और साइबर टावर की स्थापना कहाँ पे की गई है, दून साइबर मतलब साइबर टावर की स्थापना उत्तराखंड में देहरादून में ही की गई है। तो साइबर टावर की स्थापना और सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क दोनों देहरादून में स्थित है, जबकि प्लांट टिश्यू कल्चर लैब हमारा पंतनगर में स्थित है। अब यहीं से दोस्तों हमारा एक और प्रश्न बन सकता है कि राज्य में ई गवर्नेंस योजना को कब से शुरू किया गया था, तो सन 2001 से दोस्तों राज्य में ई गवर्नेंस योजना को शुरू किया गया था और वर्ष 2001 को ही ई गवर्नेंस वर्ष के रूप में भी घोषित किया गया था। ये पॉइंट भी आपको जरूर नोट डाउन करना है। यहीं से एक और पॉइंट हमारा काफी महत्वपूर्ण है कि राज्य में ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना कब से शुरू की गई थी, तो सन 2009 से दोस्तों राज्य में ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना शुरू की गई थी। दोनों में बहुत कंफ्यूजन होता है, ई गवर्नेंस की बात आएगी तो 2001, ई डिस्ट्रिक्ट की बात आएगी तो 2009। ये दोनों ही दोस्तों आपको याद रखने हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में एकीकृत आदर्श कृषि ग्राम योजना की शुरुआत कब से की गई है? ठीक है, तो उत्तराखंड राज्य में एकीकृत आदर्श कृषि ग्राम योजना की शुरुआत दोस्तों 21 अक्टूबर 2020 से की गई है। करंट अफेयर का एक क्वेश्चन मान सकते हैं आप दोस्तों, क्या एकीकृत आदर्श कृषि ग्राम योजना जो कि देहरादून जिले के डोईवाला क्षेत्र के माजरी ग्रांट गांव से इस योजना की शुरुआत करी है हमारे उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत जी ने। क्या एकीकृत आदर्श कृषि ग्राम योजना 21 अक्टूबर 2020 कहां से? देहरादून जिले के डोईवाला क्षेत्र के माजरी ग्रांट गांव से इस योजना की शुरुआत की गई है।
अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों सातवां कि मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का शुभारंभ कब से किया गया है, ठीक है। तो प्रश्न इंपोर्टेंट है दोस्तों, आपको पता ही होगा अभी कोविड नाइन्टीन चला था जिसके कारण काफी लोग जो हमारे उत्तराखंड के जो हमारे भाई लोग थे वो बाहर जॉब करते थे, तो जॉब छोड़ के उन्हें घर आना पड़ा था। इस कारण हमारे उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के द्वारा स्वरोजगार योजना का शुभारंभ किया गया था उन्हें के लिए, यानी कि इसके तहत टारगेट बनाया गया था कि लगभग दस हज़ार युवाओं को रोजगार दिया जाएगा, या फिर उद्यमी या युवा, इसमें मतलब काफ़ी सारे प्रोजेक्ट दिए गए थे, मछली पालन कर सकते हो, मुर्गा पालन कर सकते हो, भूमि सुधार कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। इस प्रकार से स्वरोजगार योजना का शुभारंभ उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी के द्वारा कब किया गया, तो आठ अक्टूबर दो हज़ार बीस को इस योजना का शुभारंभ किया गया, ठीक है। डेट में ऊपर नीचे आपको अलग अलग किताबों मिलेगा, लेकिन आप नोट कर लीजिएगा अक्टूबर दो हज़ार बीस इसमें आपको मेनली याद रखना है कि मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का शुभारंभ कब से किया गया, अक्टूबर दो हज़ार बीस से इस योजना का शुभारंभ किया गया था। काफी महत्वपूर्ण दोस्तों प्रश्न है, ठीक है। और होप पोर्टल का की शुरुआत भी किसने करी थी दोस्तों, होप पोर्टल क्या, helping out people everywhere. Hope की फुल फॉर्म याद रखिएगा, हेल्पिंग आउट पीपल एवरीवेयर। ये भी दोस्तों आपका स्वरोजगार से ही संबंधित था या उद्यमिता से ही संबंधित था, लोगों को रोजगार देने से ही संबंधित था क्या, होप पोर्टल, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है, ये भी अक्टूबर के आसपास ही दो हज़ार बीस में ही सीएम साहब के द्वारा लॉन्च किया गया था, ठीक है। तो इस योजना के तहत दस हजार युवाओं को रोजगार देने का लक्ष्य था। उद्यमी या युवा अपनी निजी या लीज की जमीन पर ग्रिड संशोधित पच्चीस किलोवाट तक का सोलर प्लांट भी स्थापित कर सकते थे इसी के तहत, ठीक है। इसी के तहत दोस्तों हमारा अभी आपको बताइए कि पिरुल से बिजली उत्पादन का कार्य कर चल रहा है, उत्तरकाशी में उसके प्लांट की शुरुआत की गई है। तो पिरुल से बिजली उत्पादन हो रहा है, तो पिरुल कहाँ से प्राप्त होता है, पिरुल दोस्तों चीड़ के वृक्ष से प्राप्त होता है, चीड़ के वृक्ष से। लीसा कहाँ से प्राप्त होता है, लीसा भी दोस्तों चीड़ के वृक्ष से ही प्राप्त होता है, ठीक है। और ये लीसा वाला प्रश्न अभी हाल ही के एग्जाम में भी पूछा जा चुका है, ठीक है। अगला आपसे लिए प्रश्न है दोस्तों, चीड़ किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? उत्तराखंड में जो उष्णकटिबंधीय, उपोष्णकटिबंधीय, शीतोष्णकटिबंधीय, सदाबहार वन वाला क्षेत्र है ना, तो चीड़ किसमें किसके अंतर्गत आता है, आपको एक कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला प्रश्न है हमारा दोस्तों आठवां महत्वपूर्ण प्रश्न है, राज्य में चारों धामों का हरिद्वार से बढ़ते हुए क्रम में कौन सा क्रम सही है? पीसीएस परीक्षा में प्रश्न पूछा गया दोस्तों। तो चार धामों की शुरुआत ऐसे माना जाता है, चार धामों के प्रवेश द्वार के रूप में दोस्तों किसको जाना जाता है? हरिद्वार को चार धामों के प्रवेश द्वार के रूप में जाना जाता है और हरिद्वार से ही चार धाम की यात्रा शुरू होती है, ऐसा भी कहा जाता है, ठीक है। तो हरिद्वार से चारों धामों के बढ़ते हुए क्रम में कौन सा सही है पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर दो ए दोस्तों इसमें सही होगा, ठीक है। मतलब ऑप्शन नंबर ए, हरिद्वार से जाएंगे सबसे पहले यमुनोत्री, यमुनोत्री से फिर केदारनाथ, केदारनाथ से गंगोत्री और लास्ट में दोस्तों क्या बद्रीनाथ, ठीक है। तो यमुनोत्री, केदारनाथ, गंगोत्री, बद्रीनाथ, ये हरिद्वार से बढ़ते हुए क्रम में सही क्रम है। याद रखना आपको एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। अब दोस्तों यमुनोत्री और गंगोत्री धाम कहाँ स्थित है? तो यमुनोत्री और गंगोत्री धाम हमारे उत्तरकाशी जनपद में स्थित है, ठीक है। और यमुनोत्री और गंगोत्री धाम के प्रवेश द्वार के रूप में किसे जाना जाता है? तो यमुनोत्री और गंगोत्री धाम के प्रवेश द्वार के रूप में मसूरी को जाना जाता है, जबकि चारों धामों के प्रवेश द्वार के रूप में हरिद्वार को जाना जाता है। याद रखना है दोस्तों आपको ये दोनों कॉन्सेप्ट, ठीक है। चारों धामों के प्रवेश द्वार हरिद्वार से यमुनोत्री, यमुनोत्री से केदारनाथ, केदारनाथ से गंगोत्री और गंगोत्री से क्या बद्रीनाथ, ठीक है।
और अगर आपसे दोस्तों प्रश्न पूछा जाता है कि बद्रीनाथ कहाँ है, आपको बताइए चमोली जनपद में है। केदारनाथ कहाँ स्थित है? रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित है। ये तो था दोस्तों हरिद्वार से बढ़ते हुए क्रम में लगाइए। अगर आपसे प्रश्न ये पूछा जाता है कि चारों धामों को उनके ऊंचाई के बढ़ते हुए क्रम में लगाइए, तो चारों धामों में सबसे अधिक ऊंचाई पर कौन सा धाम है दोस्तों? केदारनाथ धाम, ठीक है। केदारनाथ के बाद में यमुनोत्री धाम, उसके बाद में दोस्तों बद्रीनाथ धाम, और लास्ट में हमारा क्या दोस्तों गंगोत्री धाम है, ठीक है। तो प्रश्न आपसे बन सकता है कि चारों धामों को उनके ऊंचाई के बढ़ते हुए क्रम में लगाइए, तो सबसे कम ऊंचाई है गंगोत्री की, फिर बद्रीनाथ की, फिर यमुनोत्री की, फिर केदारनाथ की। या चारों धामों में सबसे ऊंचाई पर स्थित धाम कौन सा है? केदारनाथ है। सबसे कम ऊंचाई पर स्थित धाम कौन सा है दोस्तों? वो है गंगोत्री धाम। ये भी आपको पॉइंट डायरेक्टली नोट डाउन कर लेने हैं, एग्जाम में यहाँ से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। और यहीं से दोस्तों आपका प्रश्न आता है कि चार धामों में सबसे ऊंचा धाम तो है केदारनाथ धाम, लेकिन उत्तराखंड में सबसे ऊंचाई पर स्थित मंदिर कौन सा है दोस्तों? वो है तुंगनाथ मंदिर। उत्तराखंड में सबसे ऊंचाई पर स्थित मंदिर माना जाता है इसे तुंगनाथ मंदिर, जो कि चंद्रशिला नामक पहाड़ी पर स्थित है। और किस जनपद में स्थित है तुंगनाथ मंदिर? ये भी केदार रुद्रप्रयाग जनपद में ही स्थित है। का रुद्रप्रयाग जनपद में ही ये स्थित है। केदारनाथ मंदिर भी रुद्रप्रयाग में है, तुंगनाथ भी रुद्रप्रयाग में ही स्थित है, ठीक है। इतने पॉइंट आपको यहाँ से डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं फिलहाल, ठीक है। तो वही लिखा गया है, गंगोत्री और यमुनोत्री धाम उत्तरकाशी में, केदारनाथ धाम रुद्रप्रयाग में है, और बद्रीनाथ धाम कहाँ पे दोस्तों हमारा चमोली में स्थित है, ठीक है। केदारनाथ धाम की ऊंचाई तो पैंतीस सौ कुछ है दोस्तों, ठीक है। यमुनोत्री की शायद तैंतीस सौ कुछ है, और नहीं चौंतीस सौ कुछ है, बद्रीनाथ की तैंतीस सौ कुछ है, इसकी तीन हज़ार कुछ है, ठीक है। तो ये ऊंचाई आप जरूर देख लीजिएगा, अभी मुझे एक्जैक्टली याद नहीं आ रही, बस सबसे ऊंचाई पर है केदारनाथ, पैंतीस सौ कुछ इसकी ऊंचाई है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा प्रश्न है, नवा प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है, ये आपको दोस्तों बताना है, ठीक है। पंडित गोविंद बल्लभ पंत राजकीय संग्रहालय अल्मोड़ा में स्थित है, हिमालयन संग्रहालय उत्तरकाशी में स्थित है, Jim Corbett national park museum Ramnagar में स्थित है, हिमालय पुरातत्व एवं नृवंशी संग्रहालय श्रीनगर में स्थित है, या राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद नरेंद्र नगर में स्थित है। इसमें से आपको बताना है कि कौन सा कथन दोस्तों असत्य है। देखिए, पंडित गोविंद बल्लभ पंत राजकीय संग्रहालय अल्मोड़ा में स्थित है, इसकी स्थापना भी दोस्तों कहाँ हुई थी? अल्मोड़ा में ही हुई थी। और कब हुई थी इसकी स्थापना अल्मोड़ा में? 1979, उन्नीस सौ उन्यासी में पंडित गोविंद बल्लभ पंत राजकीय संग्रहालय की स्थापना अल्मोड़ा में हुई थी। कब? उन्नीस सौ उन्यासी में, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है, हिमालयन संग्रहालय दोस्तों उत्तरकाशी में स्थित है, ये भी बिल्कुल सही है। हिमालयन संग्रहालय की स्थापना कब हुई थी? नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ में दोस्तों हिमालय संग्रहालय की स्थापना हुई थी, ठीक है। और उन्नीस सौ पैंसठ में ही नेहरू पर्वतारोहण संस्थान की स्थापना भी हुई थी चौदह नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ को। ये भी इंटरलिंक करके आप याद रख लीजिएगा। अब देखिए दोस्तों, एक तो है हिमालयन संग्रहालय, ये उत्तरकाशी में स्थित है। एक ऐसी हमारा आता है कि हिमालय संग्रहालय, यो होता है बस, हिमालय संग्रहालय पूछेगा तो वह नैनीताल में स्थित है, कुमाऊं यूनिवर्सिटी के एक भवन में, ठीक है। अगला है Jim Corbett national park museum Ramnagar में, नहीं दोस्तों, Jim Corbett national park museum कहाँ स्थित है? यह कालाढूंगी में स्थित है, नैनीताल जनपद के कालाढूंगी में स्थित है Jim Corbett national park museum. भले ही दोस्तों Jim Corbett national park Nainital जनपद के रामनगर में स्थित है, लेकिन Jim Corbett national park museum कहाँ स्थित है? वह कालाढूंगी में स्थित है। और जिम कॉर्बेट फॉल वाटरफॉल ये भी कहाँ स्थित है? कालाढूंगी में ही स्थित है, नैनीताल जनपद के। तो कौन सा गलत हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी गलत हो जाएगा, ठीक है। अगला है हिमालय पुरातत्व एवं नृवंशी संग्रहालय, ये दोस्तों श्रीनगर में ही स्थित है, ठीक है। हिमालय पुरातत्व एवं नृवंशी संग्रहालय, इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अस्सी में हिमालय पुरातत्व एवं नृवंशी संग्रहालय की स्थापना हुई थी। अगला है राज्य शैक्षिक एवं अनुसंधान या राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद S C E R T, ठीक है। तो एस सी ई आर टी की स्थापना कब हुई थी?
ये हुई थी सत्रह जनवरी दो हज़ार छह को। सत्रह जनवरी 2006 को दोस्तों एससीईआरटी की स्थापना हुई थी कहाँ पे? नरेंद्र नगर टिहरी गढ़वाल जनपद में। लेकिन दोस्तों वर्तमान में ये एससीईआरटी का मुख्यालय कहाँ स्थित है बताए? ये देहरादून में स्थित है, ठीक है। तो दोनों प्रश्न आपको याद रखने हैं कि एससीईआरटी की स्थापना कब होती है? नरेंद्र नगर में होती है सत्रह जनवरी 2006 को। लेकिन अभी एससीईआरटी का मुख्यालय कहाँ स्थित है दोस्तों? यह देहरादून में स्थित है। संशोधित कर लीजिएगा नोट्स में भी और किताबों में आपको अभी भी नरेंद्र नगर मिलेगा, लेकिन अभी वर्तमान में राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद का मुख्यालय दोस्तों पूछेगा तो वो देहरादून में स्थित है। अभी आपको हा, हाल ही में दोस्तों एक प्रश्न एग्जाम में पूछा गया था, हाईकोर्ट के एग्जाम में, उत्तराखंड में लोक सेवा अधिकरण कहाँ स्थित है? लोक सेवा अधिकरण कहाँ स्थित है? देखिए दोस्तों लोक सेवा अधिकरण की स्थापना भी कहाँ पे हुई थी? नैनीताल में हुई थी। तो किताबों में आंसर था इसका क्या दोस्तों? नैनीताल। आयोग ने आंसर दिया, फर्स्ट आंसर की में आयोग का आंसर भी नैनीताल था, लेकिन एक्चुअलिटी में देखा जाए तो लोक सेवा अधिकरण कहाँ स्थित है? ये देहरादून में स्थित है, यानी कि वर्तमान में इसका मुख्यालय कहाँ पे था? देहरादून में था। तो रिवाइज आंसर की में आयोग के द्वारा भी देहरादून को ही आंसर माना गया था। इसी कारण आपको याद रखना है कि एससीईआरटी का मुख्यालय अगर आपसे पूछेगा तो ये कहाँ स्थित है? अभी देहरादून में स्थित है। इसी प्रकार से एक और प्रश्न दोस्तों आपको याद रखना है, क्या उरेडा उत्तराखंड अक्षय ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड का मुख्यालय वर्तमान में कहाँ स्थित है दोस्तों? इसका मुख्यालय वर्तमान में देहरादून में स्थित है। देखिए उरेडा या उत्तराखंड अक्षय ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड की स्थापना दोस्तों 2001 में अल्मोड़ा में हुई जरूर थी, लेकिन कुछ टाइम तक इसका मुख्यालय भी अल्मोड़ा में था। पुराने पेपर्स में प्रश्न पूछा भी गया कि इसका मुख्यालय कहाँ था, तो अल्मोड़ा ही दिया गया था। लेकिन वर्तमान में दोस्तों उरेडा का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यह देहरादून में स्थित है। यह पॉइंट भी आप लोगों को जरूर नोट डाउन करना है। देखिए एक ही प्रश्न से यार कितने प्रश्न कर लिए हमने, ठीक है, तो ये आप लोग देख लीजिएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि सर्वाधिक पर्यटकों को आकर्षित करने वाला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो सर्वाधिक पर्यटकों को आकर्षित करने वाला राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों हमारा क्या? जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, जिसे हैली नेशनल पार्क या रामगंगा नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है। और इस जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना 1936 में उस टाइम के तत्कालीन गवर्नर सर हैली के नाम से शुरुआत की गई थी, हैली राष्ट्रीय उद्यान के नाम से। और यह एशिया का ही नहीं दोस्तों, भारत मतलब भारत का ही नहीं, एशिया का भी क्या है, पहला राष्ट्रीय उद्यान है। स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ बावन के आसपास में इसका नाम रामगंगा नेशनल पार्क रख दिया गया और उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम प्रसिद्ध प्रकृति प्रेमी जिम कॉर्बेट के नाम पर जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान रख दिया गया। जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान का विस्तार उत्तराखंड के दो जनपदों में है दोस्तों, पौड़ी गढ़वाल जनपद और नैनीताल जनपद। नैनीताल के रामनगर में इसका क्या है दोस्तों, पश्चिमी मतलब प्रवेश द्वार है नैनीताल रामनगर के ढिकुली में, नैनीताल के ढिकुली में इसका प्रवेश द्वार है और कोटद्वार में भी इसका प्रवेश द्वार स्थित है, ठीक है। इसी पार्क के मध्य में हमारा पाटली दून स्थित है। और प्रश्न यहाँ से एक और इंपोर्टेंट बनता है दोस्तों कि सर्वाधिक पर्यटक कहाँ पे आते हैं हमारे हैली नेशनल पार्क या, या कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान में ही आते हैं, आपको ये याद रखना है, ठीक है। इसके बाद दूसरे नंबर पे राजाजी राष्ट्रीय उद्यान में आते हैं, तीसरे नंबर पे फूलों की घाटी में आते हैं। यहीं से दोस्तों एक प्रश्न हाल ही में एग्जाम में पूछा गया है कि स्पेशल टाइगर फोर्स की स्थापना यहाँ पर कब की गई थी, यानी कि हैली जो हमारा कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है इसमें बाघों की रक्षा के लिए टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स या special tiger protection force S T P F, ठीक है, एस टी पी एफ की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी 2013 में। आपको ये पॉइंट भी डायरेक्टली नोट डाउन करना है, ठीक है। रामगंगा नदी के किनारे पे स्थित है रामगंगा नेशनल पार्क, इसी कारण इसका नाम भी रखा गया था। इतने पॉइंट आपको फिलहाल दोस्तों यहाँ से याद रखने हैं। और 2012 में इसे साइलेंस जोन घोषित किया गया था, अप्रैल 2012 के आसपास, ठीक है। और भारत का पहला बाघ संरक्षित क्षेत्र भी इसी को घोषित किया गया था। एक नवंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को भारत का पहला बाघ संरक्षित क्षेत्र भी जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान को ही घोषित किया गया था। इतने पॉइंट आपको जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान से दोस्तों जरूर याद रखने हैं, एग्जाम में पूछे ही पूछे जाएंगे, आपसे मैं इतना कह रहा हूँ, ठीक है। एशिया का ही नहीं, उत्तराखंड का ही नहीं, भारत का ही नहीं, एशिया का भी क्या है पहला राष्ट्रीय उद्यान है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, ये आपको याद रखना है, ठीक है। वही है हेली नेशनल पार्क की स्थापना उन्नीस सौ छत्तीस में हुई थी, नाम परिवर्तन हुआ उन्नीस सौ सत्तावन में जिम कॉर्बेट के नाम पर, ठीक है। इतने पॉइंट। और दोस्तों आज का आपका होमवर्क का क्वेश्चन है कि state industrial development corporation of Uttarakhand limited की स्थापना कब हुई थी? 2000, 2001, 2002 और इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है दोस्तों। और इसी के साथ साथ दोस्तों एक मार्च से हमारा उत्तराखंड का नया ऑनलाइन कोर्स शुरू हो रहा है उत्तराखंड और हिंदी का। अगर आप इस ऑनलाइन कोर्स से जुड़ना चाहते हैं दोस्तों, उत्तराखंड को काफ़ी डिटेल्स में पढ़ना चाहते हैं, हिंदी को काफ़ी डिटेल्स में पढ़ना चाहते हैं, तो आप हमें व्हाट्सएप पर इन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं seven four one seven five four zero six one six और nine four double one five nine five zero eight zero. अगर आप उत्तराखंड के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, वीडियो VPDO कनिष्ठ सहायक, एआरओ, आगामी टाइम पे पटवारी की भर्ती आने वाली है, Uttarakhand_Police की भर्ती आने वाली है, सभी एग्जाम्स के लिए काफी उपयोगी कोर्स रहेगा दोस्तों उत्तराखंड और हिंदी का। अगर आप इन कोर्स को लेते हैं तो इसके बाद में आपको बुक्स पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको बस अपने नोट्स बनाने हैं वीडियो देख के और उन्हीं नोट्स के आधार पर आप लोग को पढ़ाई करनी है। दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण ये कोर्स है, अगर आप लोगों ने उत्तराखंड नहीं पढ़ी है तो आप जरूर इस कोर्स को ले सकते हैं। हाँ, अगर आपने पहले पढ़ा हुआ है, आपके पास में नोट्स हैं, आपके पास में डाटा है, आपके पास में डिटेल्स हैं, तो कोर्स लेने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको नीड है, आपको आप चाहते हैं कि यार आपकी उत्तराखंड थोड़ा सा कमजोर है, आपको अच्छी करनी है, तो आप निश्चित ही इस कोर्स को ले सकते हैं। किसी से भी दोस्तों फोर्स नहीं कर रहा हूँ, जो लोग लेना चाहते हैं वह ले सकते हैं। यह हमारा उत्तराखंड ऑनलाइन कोर्स का बैच टेन जो कि एक मार्च से शुरू होने वाला है, अट्ठाईस फरवरी तक आप इस कोर्स से जुड़ सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करना है, कमेंट जरूर करने हैं और शेयर दोस्तों जरूर करना है। आप लोग देखिए शेयर जरूर करिएगा, शेयर करने के चक्कर में आप लोगों ने हिंदी की वीडियोस को सपोर्ट किया नहीं, इस कारण हिंदी की सीरीज हमें बीच में रोकनी पड़ी, ठीक है। तो शेयर जरूर करना है यार, जितने ज्यादा लोग आएंगे उतना ही अच्छा हमें मोटिवेशन मिलेगा। और आपको बताइए, देखिए आप इन दस प्रश्नों पर मत जाइए कि दस प्रश्नों में आपको कैसे कैसे प्रश्न कराए जा रहे हैं और क्यों कराए जा रहे हैं। आप ये सोचिए कि इन दस प्रश्नों के अंदर तुम्हें जो बताया जा रहा है वो ज्यादा महत्वपूर्ण है। प्रश्न महत्वपूर्ण नहीं है दोस्तों, प्रश्न रट्टा मार के कुछ नहीं होगा, लेकिन इसके इंटरनली मैं आपको जो डाटा बताता हूँ ना वो ज्यादा महत्वपूर्ण है, आपको भी उस पर ज्यादा फोकस करना है। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you, thanks for watching video, see you next time.